स्वागत है आप लोग आज के वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं जो अपना यहाँ पे 18 प्लस वाला अकाउंट क्रिएट करते हैं, ठीक है, जहाँ पे आप लोगों को मोबाइल नंबर वगैरह वेरिफिकेशन के लिए देता है पेरेंटल कंट्रोल की वजह से। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे नो करता हूँ, एक मिनट, तो यहाँ पे देखिए 18 प्लस दिखा रहा है, are you 18 years old बोल के पूछ रहे हैं यहाँ पर। अगर आप 18 से अबव हो तो आपको जो है एक प्लेयर आईडी कार्ड बनाना पड़ता है, जिसके अंदर वहाँ पे आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ इंसर्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो मैं थोड़ी देर में वो भी दिखाता हूँ आप लोगों को। अगर हम इसे मतलब यहाँ से मैं नो भी करता हूँ तो देखिए यहाँ पर दिखाएगा आप लोगों को please enter mobile number of your parent और गार्डियन। मतलब यहाँ पर जो 18 ईयर्स से नीचे होते हैं बच्चे, उन लोगों के लिए यहाँ पर ये रेस्ट्रिक्शन है कि वो लोग जो है तीन घंटे से एक दिन में तीन घंटे से ज़्यादा नहीं खेल सकते। तो अगर आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ 18 ईयर्स से नीचे डालते हो तो आप लोगों को ये वाला इशू देखने को मिल सकता है, जहाँ पे आप लोग सिर्फ तीन ही घंटे गेम प्ले कर सकते हो BGMI के अंदर, ठीक है। पूरे 24 घंटे के अंदर आप सिर्फ तीन ही घंटे यहाँ पर गेम प्ले कर सकते हो। बाकी इसका हटाने के लिए आपको करना क्या है मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ जो अपना प्लेयर आईडी कार्ड है, ठीक है, वो किस तरीके से यहाँ पर मतलब दिखता है, तो आपको कैसे बनाना है अपना, ठीक है। तो आपको सिंपल सा यहाँ पे आ जाना है जहाँ पे आप लोग केडी वगैरह चेक करते हो। फिर उसके बाद यहाँ पर अपने प्रोफाइल के अंदर आना है, एक मिनट, तो आपको यहाँ पर प्रोफाइल के अंदर आना है। फिर आपको यहाँ पर एक दिखेगा छोटा सा कार्ड टाइप का, तो आपको सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर सारा कुछ डिटेल्स दिख जाएगा। यहाँ देखिए आपका जो है सिग्नेचर वगैरह दे सक दे सकते हो। फिर जो है आपका मतलब स्टेटस, टाइटल का स्टेटस यहाँ पर लगा सकते हो। बाकी अब आप किस तरीके के टीममेट को यहाँ पर मतलब आ, खेलना चाहते हो, किस तरीके के टीममेट के साथ, और कौन से मतलब पूरे 24 घंटे के अंदर कौन से टाइम पे आप खेलते हो, ये सारा कुछ यहाँ पर आप अपडेट कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर दिखाएगा आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह डालने के लिए, यहाँ पे देखिए, ठीक है, इस तरीके से। तो आप यहाँ पर क्लिक करके एडिट कर सकते हो। बाकी आपका जो लोकेशन है, रीजन, जिस भी रीजन पे आप खेल रहे हो आप यहाँ पर डाल सकते हो। और उसी के बाजू पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है, अगर आपके प्रोफाइल को कोई चेक करता है वो यहाँ से इन चार सारी चीज़ों को देख सकता है, यानी आप यहाँ पर परमिशन दे सकते हो या फिर उसे ब्लॉक भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है अपना प्लेयर आईडी कार्ड बना सकते हो आराम से। और जो है यहाँ पर आपका मतलब आ, हो जाता है, अगर आप डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर कर देते हो तो आपका जो है सिंपल सा ये वेरीफाई हो जाता है 18 प्लस, ठीक है। फिर उसके बाद आपको जो है वहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए नहीं दिखाएगा। अगर आपका मतलब अभी दिखा रहा है वहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए, तो आपको करना क्या है, सिंपल देखिए आप लोगों को क्या करना है, वहाँ पे जब मोबाइल नंबर दिखा रहा है, ठीक है, एक बार दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो मोबाइल नंबर दिखा रहा है तो आपको क्या करना है, सिंपल इसके अंदर मोबाइल नंबर अपना एंटर कर लेना है। ध्यान रहे आपको जो है वो नंबर नहीं देना जिस नंबर से आपका फेसबुक है या फिर जीमेल है, ठीक है। तो आपको जो है कोई अलग एक नंबर यहाँ पर एंटर कर देना है जो भी आपके पास हो। तो उसके अंदर क्या होता है, फिर वहाँ पर ओटीपी वगैरह आता है, फिर वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने के बाद आपका जो है गेम दोबारा यहाँ से ओपन हो जाता है। आप चाहो तो उसके बाद प्लेयर आईडी कार्ड के अंदर आप लोगों का जो है अपडेट कर सकते हो, जो आपका डेट ऑफ बर्थ होता है, ठीक है, वहाँ से अपडेट कर लो दोबारा। फिर उसके बाद जो है आप लोगों को यहाँ पर 18 प्लस का जो है ये वाला एरर आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ से वो मतलब हट जाता है कम्प्लीटली। तो अगर आपको मतलब सिंपल से इस तरीके से हटाना है तो आप आराम से वहाँ पे जाके कर सकते हो। उससे पहले आपको क्या करना है, एक बार आपके गेम को यहाँ से लॉग आउट करना है, फिर उसके बाद जो है रिपेयर फाइल कर लेना है। तो वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कैसे करना है। सिंपल सा यहाँ पे जाओ, ठीक है, सेटिंग के अंदर, फिर यहाँ पर लॉग आउट कर लो। लॉग आउट करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को रिपेयर बल के एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करके यहाँ से रूटीन रिपेयर कर लेना है, ठीक है। ये जो रूटीन रिपेयर होता है, इससे क्या होता है, जो अपना एक्स्ट्रा बग्स वगैरह होता है सारा कुछ यहाँ से डिलीट हो जाता है, जिसकी वजह से हमें जो भी मतलब चेंजेस वगैरह करना है बहुत ही आराम से हो जाता है। फिर उसके बाद आप अपने गेम के थ्रू यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ से एक बार लॉगिन कर लेता हूँ। तो आप यहाँ से लॉगिन करने के बाद आराम से अपना जो है गेम को वेरीफाई कर लो, ठीक है। वेरीफाई करने के बाद आपका नॉर्मली गेम प्ले आप कर सकते हो। आपको जो है दोबारा वहाँ पर नोटिफिकेशन नहीं आएगा। जो मतलब गेम लॉगिन होते ही आपके सामने यहाँ पर नोटिफिकेशन आ जाता है, फिर आप गेम मतलब गेम प्ले वगैरह नहीं कर सकते, दिक्कत आप लोगों को हो जाता है वहाँ पर, ठीक है। मतलब गेम ओपन ही नहीं होता तो आपको न्यू आईडी वहाँ पर क्रिएट करना पड़ता है। लेकिन इससे आपको क्या करना है, अब न आप अगर ये वाला प्रोसेस फॉलो करके कर लेते हो तो आपका जो है न्यू आईडी कोई भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आपका पुराना आईडी ही ओपन हो जाएगा, जिससे आप लोग यहाँ पर खेल पाओगे, ठीक है। गेम प्ले वगैरह आराम से कर सकते हो। तो आपको बस नंबर डाल के वेरीफाई करना है, बाकी का प्रोसेस ऑटोमेटिक हो जाता है वहाँ पे। I hope को दोस्तों आप लोगों को ये वाला इन्फॉर्मेशन जो है समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है। तब भी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है, कोई भी मतलब क्वेरीज है इसके रिगार्डिंग, तो आप मुझे पूछ सकते हो, या फिर मेरा जो इंस्टाग्राम का हैंडल है Wild Tech_official, आप वहाँ पर वहाँ पे आके डीएम कर सकते हो। तो आपका जो भी क्वेरीज होगा मैं डायरेक्टली वहाँ पर आंसर दे दूँगा आप लोगों को, ठीक है। या फिर होगा तो मैं आप लोगों को एक वीडियो के साथ भी एक्सप्लेन कर दूंगा। तो बाकी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल बेल आइकन पे प्रेस करो, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करो, ताकि मैं इस तरीके का कभी भी कोई भी अपडेटेड वीडियो लाऊं तो सारा नोटिफिकेशन आप लोगों तक इंस्टेंट आता रहे, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं इस तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड our channel.